अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यूनिट 10 के Numerical No 7 और Numerical No 8। पहले देखते हैं Numerical No 7 को। A transverse waves produced on a spring has a frequency of 190 hertz and travels along the length of spring of 90 meters in 0.5 seconds. What is the time period, speed of wave and wavelength? उसमें ही बात कर रहे हैं बच्चों के एक, अ, स्प्रिंग में ट्रांसवर्स Waves प्रोड्यूस हो रही हैं, यानी कि आगे पीछे उसको मूव करके Waves प्रोड्यूस की जा रही हैं। उस Waves की प्रोडक्शन से जो फ्रीक्वेंसी बन रही है वो है 190 हर्ट्ज़ की, और वो जो लेंथ ट्रेवल कर रही है इस वेव की वो है 90 मीटर्स, और ये लेंथ कितने टाइम में कवर कर रही है 0.5 सेकेंड्स में। हम लोगों ने यह फाइंड करना है टाइम पीरियड, यानी कि एक, अ, सिंगल वाइब्रेशन या सिंगल वेव की प्रोडक्शन का टाइम कितना लग रहा है उसकी mean to extreme and then back to mean position आने पे। उसके अलावा उसकी स्पीड क्या है उस वेव की और वेव लेंथ क्या है। सबसे पहले इस डाटा को सॉर्ट आउट करते हैं। फ्रीक्वेंसी 190 हर्ट्ज़ जिसको हमने एफ से डिनोट किया है, देन डिस्टेंस ट्रेवल्ड यानी कि टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है उस वेव ने 90 मीटर्स, जिसको हमने डिनोट कर दिया है डी से। अब सबसे पहले हम फाइंड करते हैं टाइम पीरियड। टाइम पीरियड को फाइंड करने के लिए बच्चों जो फार्मूला यूज़ होता है वो होता है कि 1 डिवाइड बाय फ्रीक्वेंसी, यानी कि 1 को हम फ्रीक्वेंसी की वैल्यू से डिवाइड कर देंगे। हमारे इस सिनेरियो में फ्रीक्वेंसी की वैल्यू है 190, तो हम इसको 1 से डिवाइड कर देंगे। जब 1 डिवाइड बाय 190 करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 0.005 सेकेंड्स। लेकिन क्योंकि ये बहुत फर्दर डिजिट्स हैं, यानी कि पॉइंट के बाद 3 आगे फिगर्स आ रही हैं, हम इसको कर देंगे राउंड ऑफ। इसका टाइम पीरियड आ जाएगा 0.01 सेकेंड्स। तो अगर आप ये आंसर लिखें या ये आंसर लिखें, आंसर आपके दोनों ही ठीक होंगे। सेकंड पे हम लोगों ने जो चीज़ फाइंड करनी है वो है स्पीड ऑफ वेव। अब स्पीड ऑफ वेव किस तरह से फाइंड करेंगे? डी डिवाइड बाय टी, यानी कि डिस्टेंस ट्रेवल, कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया वेव, वेव ने, उसको डिवाइड कर देंगे किससे? टाइम टेकन से, यानी कि उस डिस्टेंस को ट्रेवल करने के लिए कितना टाइम रिक्वायर्ड था। यूँ हमारे पास स्पीड ऑफ वेव आ जाएगी। फॉर्मूला में वैल्यूज़ को पुट करें तो डिस्टेंस ट्रेवल हुआ था 90 मीटर्स और टाइम टेकन था 0.5 सेकेंड्स, तो इन दोनों को कर देंगे डिवाइड। जब हम इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा 180 मीटर पर सेकेंड्स, यानी कि 180 मीटर पर सेकेंड्स स्पीड है इस वेव की ट्रेवलिंग की। थर्ड पे जो चीज़ हमें फाइंड करनी है वो है वेवलेंथ। वेवलेंथ को फाइंड करने के लिए हम वेव इक्वेशन यूज़ करेंगे।
जो कि है F V is equals to F into lambda, यानी कि फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ। फ्रीक्वे अब हमारे पास वी की वैल्यू हम लोगों ने यहाँ से निकाली 180 मीटर पर सेकेंड्स, एफ की वैल्यू हमारे पास फ्रीक्वेंसी की ऑलरेडी गिवन थी 190, और फाइंड हम लोगों ने करनी है वेवलेंथ। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे, 180 को इधर ही, 180 को इधर ही रहने देंगे और 190 को वहाँ से जो कि वहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा था इक्वल के इस साइड पे लाके डिवाइड कर देंगे 180 पर। 180 को जब 190 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा आंसर 0.95 मीटर्स, जो कि है हमारा वेवलेंथ। अगले numerical को देखते हैं। Water waves in a shallow dish are 6 centimetres long. At point water waves move up and down at rate of 4.8 oscillations per second. What is the speed and what is the time period of water waves? इसमें वो ये कह रहे हैं कि एक शैलो डिश है जिसके अंदर वाटर Waves प्रोड्यूस की जा रही हैं। एक ऐसा पॉइंट आता है इस प्रोडक्शन में कि जहाँ पे water waves up and down move करने लग जाती हैं, यानी कि ऊपर नीचे मूव करने लग जाती हैं, और उस मूवमेंट की फ्रीक्वेंसी क्या है 4.8, यानी कि 4.8 पर सेकेंड की फ्रीक्वेंसी से वो वाटर Waves प्रोड्यूस हो रही हैं अप एंड डाउन मोशन में। हमने क्या फाइंड करनी है, स्पीड ऑफ वेव, यानी कि उस वेव की स्पीड कितनी है और टाइम पीरियड कितना ले रही है वो वेव प्रोडक्शन में, यानी अपनी लोएस्ट पोजीशन से हाईएस्ट पोजीशन में अपवर्ड्स जाके वापस डाउनवर्ड्स आने में कितना टाइम ले रही है। पहले डेटा को सॉर्ट आउट कर लेते हैं। वेवलेंथ हमारे पास है 6 सेंटीमीटर, जिसको हम लोगों ने 100 से डिवाइड करके 0.06 मीटर कर लेना है। एंड फ्रीक्वेंसी हमारे पास है 4.88, 4.8 हर्ट्ज़। इसमें सबसे पहले हम लोगों ने फाइंड करना है स्पीड ऑफ वाटर वेव, यानी कि स्पीड क्या है उस वाटर वेव में Waves की प्रोडक्शन की। उसके लिए हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे v is equals to F lambda, यानी कि फ्रीक्वेंसी इंटू वेवलेंथ। फ्रीक्वेंसी की वैल्यू एज इट इज़ 4.8 लिखेंगे and then water sorry wavelength की वैल्यू लिखेंगे 0.06। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और हमारे पास आंसर आ जाएगा 0.29 मीटर पर सेकेंड्स, यानी कि स्पीड इस वाटर वेव की प्रोडक्शन की है 0.29 मीटर पर सेकेंड्स। देन हम लोग फाइंड करेंगे टाइम पीरियड। टाइम पीरियड को फाइंड करने के लिए हम लोग अपना फॉर्मूला लगाएंगे 1 डिवाइड बाय फ्रीक्वेंसी, यानी कि रेसिप्रोकल ऑफ फ्रीक्वेंसी। 1 को डिवाइड कर देंगे फ्रीक्वेंसी की वैल्यू यानी 4.8 से, और जो कि आंसर आ जाएगा 0.21 सेकेंड्स, यानी कि टाइम पीरियड रिक्वायर्ड है two point zero point two one seconds. I hope ये दोनों numericals आप लोगों के लिए ईजी होंगे और आप लोगों को समझ आ गए होंगे। अपना ध्यान रखिए, खुदा हाफिज़।